सफीद सोने के लिए प्रसिद निमाड शेतर में इस वर्ष ब्लॉक में कपास की फसल का रखबा बढ़ा है पिशले वर्षों में कपास के भाव ने सभी रिकोर्ट तोड़ दिये थे जिसके कारण किसानों को इस वर्ष भी अच्छे भाव मिले की उमीद थी जिसके चरते अधिक मात्रा में कपास की बोनी की गई लेकिन लगातार बारिश के चलते किसानों की उमीदों पर पानी फिर गया है कपास की क्वालिटी पर असर पढ़ा है और इसका असर मंडी में कपास की आवक पर भी देखने को मिल रहा है शहर की कृष्य उपस मंडी में 7 से नंबर से कपास की खरीदी शुरू हुई थी मूरत में कपास का नियुंतम भाव 660 रुपे कुइंचर रहा तो वही अधिक्तम 10,151 रुपे प्रती कुइंचर देखने को मिला था किहार और परवो के कारण मंडी में कपास की आवग कम देखने को मिल रही है आपारिश के कारण कई किसालों का कपास भी भीग चुका है और उसमें नभी आ गई है जिसके कारण कम भाव मिलने के चलते अधिक्तम भाव मात्रा में किसान मंडी में लेकर आ रहे है वही मंगलवार से मध्यांचर कोटन जीनर्स एंड ट्रेडर्स ऐसोसियेशन की अर्णिश्चित कालिन हर्टाल के एक दिन पहले मंडी में 16 बैल गाणियों और 43 महानों से 675 कुटल से अधिक कपास की आवग देखने को मिली जिसमें कपास का नियुतम भाव 4800 पे प्रतिक मिंचर रहा तो वहीं अधिक्तम 9200 पे देखने को मिला अब देखा जाए तो 5-7 फीसदी फिलाल कपास का भाव बढ़ता हुआ दिखाए दिया है इस वर्ष कपास का रखबा पिछले साल वर्षों के मुकाबले कपास में अच्छे भाव देखते हुए किसानों ने बड़े बैमाने पर कपास की फसल की सोईं की थी इस वर्ष बढवाहा ब्लोक में भी कुल 64,513 हेक्चर के रखबे में खरीफ की फसल के सानों ने बोई है जिसमें कपास की बोनी फिछले वर्ष की तुला में करीब 5-7 फिसदी बढ़कर 54,001 हेक्टियर हो गई है शेश 10,512 हेक्चर में समानिया फसले धाल, जुआर, मक्का, बाज़रा और दगन फसलों में आरर मूं गोड़क की फसल लगाई गई है वहीं तिलन फसलों में मूंफरी, सोयाबी, तिल, अरंडी वैसूरे मुखी 190 हेक्चर में देने की फसल बोई गई है आपको बता दें कि एक और लगातार बारिश के चलते किसानों की फसले पर भावित हुई है तो वहीं मंगलवार से मंडी टेक्स करने कम करने की मांग को लेकर मध्याचल कोटन जीनर्स एंड एसोसियेशन की और निष्चित कालीन हर्ताल भी शुरू हो चुकी है जिसके कारण मंडी में कपास की ख्रीदी विक्री नहीं हो पाएगी इस समझ में किसानों को सुच्रा देनी गई है जिसके कारण किसान अपना कपास मंडी प्रांगन में बेशने के लिए नहीं ला पाएगे हुई एनाल मंदी चालू रहेगी और हरताल का असर का पास के में पार पर भी पढ़ सकता है अगामी दिपावली चुहार बनाने को लेकर किसान भी काफी चिंतीत है विरो रिपोर्ट मार्केटाइंस टीम